Hello everyone, welcome to Exam Plus Academy. आज के इस वीडियो में हम डिस्कस करेंगे हमारा मई मंथ का banking and financial awareness का पार्ट थ्री। इसका पार्ट वन और पार्ट टू ऑलरेडी आ चुका है, जो आप लोग हमारे चैनल पर जाके banking awareness playlist में देख सकते हैं। और हमारा मई मंथ का कंप्लीट PDF यानी कि पार्ट वन, पार्ट टू और पार्ट थ्री तीनों ही पार्ट का कंप्लीट PDF आप लोग नीचे दिए गए लिंक से डाउनलोड कर सकते हैं। और याद रखिए ये वीडियो आपको मिलेगी बायलिंगुअल हिंदी इंग्लिश दोनों में ही ये वीडियो मिलेगी और इसमें आपको कंटेंट, क्वेश्चन, आंसर सभी जो है आपको हिंदी और इंग्लिश दोनों लैंग्वेज में मिलेंगे। तो चलिए शुरू करते हैं हमारा आज का सेशन। हमारा पहला क्वेश्चन है, BRICS countries multilateral bank New Development Bank NDB will open its first regional office in India in which state? तो क्वेश्चन में क्या पूछा गया है कि ब्रिक्स देशों का बहुपक्षीय bank New Development Bank NDB Bharat में अपना पहला क्षेत्रीय कार्यालय किस राज्य में खोलेगा? यानी कि एनडीबी जो है न्यू डेवलपमेंट बैंक वो अपना फर्स्ट रीजनल ऑफिस किस स्टेट में खोला है, ये क्वेश्चन में पूछा गया है। तो राइट आंसर इसका क्या हो जाएगा? गुजरात इसका सही आंसर है, option B is the right answer. The New Development Bank, the BRICS countries multilateral bank based in Shanghai, will open its first regional office in India at the Gujarat International Finance Tech City, यानी कि GIFT City, to address the country's infrastructure and sustainable development needs. तो गिफ्ट सिटी का क्या फुल फॉर्म है? Gujarat International Finance Tech City. याद रखिए गिफ्ट सिटी कहाँ पे खुली है अभी? गुजरात में। यहाँ पे अपना गिफ्ट सिटी में अपना फर्स्ट रीजनल ऑफिस खोलेगा NDB New Development Bank. The India office will concentrate on extending its business in the country by developing, implementing and monitoring new projects. तो एनडीबी जो शंघाई में स्थित ब्रिक्स देशों का बहुपक्षीय बैंक है, भारत में अपना पहला क्षेत्रीय कार्यालय Gujarat International Finance Tech City GIFT City में खोलेगा। गुजरात में गिफ्ट सिटी के बारे में आपने सुना होगा, गिफ्ट सिटी में अपना फर्स्ट रीजनल ऑफिस खोलेगा एनडीबी यानी कि न्यू डेवलपमेंट बैंक। और इसी क्वेश्चन के रिगार्डिंग मैंने आपको अदर इंपॉर्टेंट पॉइंट्स दिए हैं, जो मैं आपको पॉइंट्स देती हूँ कंटेंट में हिंदी इंग्लिश में, ये इंपॉर्टेंट होता है, ये मैं आपको हर वीडियो में बोलती हूँ। आप इसको लाइन बाय लाइन जरूर पढ़िए। एग्जाम्स में क्वेश्चन डीप पूछे जाते हैं तो कंटेंट से भी क्वेश्चन पूछे जाते हैं और पूछे गए हैं जो प्रीवियस एग्जाम्स हुए हैं बैंक में, तो इसलिए आपने कंटेंट को जरूर पढ़ना है लाइन बाय लाइन, वीडियो को पॉज करके या फिर PDF डाउनलोड करके। बात कर लेते हैं एनडीबी की। तो न्यू डेवलपमेंट बैंक के प्रेसिडेंट है मार्कोस ट्रोजो। ये इंपॉर्टेंट होता है, ये पॉइंट जो मैं आपको बताती हूँ लास्ट में किसी भी बैंक के रिगार्डिंग, तो आपने इसको जरूर देखना है क्योंकि एग्जाम्स में क्वेश्चन इससे पूछा जा सकता है। आप चलते हैं हमारे सेकंड क्वेश्चन पे। हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन है, The Reserve Bank of India has reduced the minimum net worth requirement for non-bank Bharat Bill Payment Operating Units BPOUS from rupees 100 crore to dash. तो क्वेश्चन में क्या पूछा गया है कि आरबीआई ने गैर बैंक भारत बिल भुगतान परिचालन इकाइयों के लिए न्यूनतम नेटवर्थ आवश्यकता को 100 करोड़ रुपए से घटाकर कितना कर दिया है, ये क्वेश्चन में पूछा गया है। तो कितना कर दिया है, 25 करोड़ कर दिया है। इसका सही आंसर हो जाएगा option B, rupees 25 crore is the right answer. तो RBI has eased norms for non-bank entities to set up Bharat Bill Payment Operating Units by reducing the net worth requirement to rupees 25 crore with a view to encouraging more players in the segment. तो क्या बोला गया है इसमें कि आरबीआई ने गैर बैंक संस्थाओं के लिए भारत बिल भुगतान परिचालन इकाइयों को स्थापित करने के लिए मानदंडों को आसान बना दिया है, जिससे इस खंड में अधिक खिलाड़ियों को प्रोत्साहित करने की दृष्टि से निवल मूल्य की आवश्यकता को घटाकर 25 करोड़ रुपए कर दिया है। तो क्वेश्चन में पूछा गया था कि आरबीआई ने गैर बैंक बिल भुगतान परिचालन इकाइयों के लिए न्यूनतम नेटवर्थ आवश्यकता को कितना कर दिया है, 100 करोड़ रुपए से घटाकर, तो वो कर दिया है 25 करोड़ रुपए। क्वेश्चन अगर डिफरेंट तरीके से पूछा जाएगा कि पहले कितना था, तो पहले अब जो था वो 100 था, तो ऑप्शन में आपका 100 करोड़ होगा, वो भी सही होगा। तो डिफरेंट तरीके से क्वेश्चन पूछा जाए तो कंफ्यूज नहीं होना है, दोनों ही आंसर याद रखने हैं। अभी 100 करोड़ से घटाकर कर दिया है 25 करोड़, अगर 25 करोड़ आपको दिया गया है, पूछा गया है कितना था, तो वो था 100 करोड़। इसी के रिगार्डिंग आपको अदर इंपॉर्टेंट पॉइंट्स हैं, आप देख सकते हैं। भारत बिल पेमेंट सिस्टम की बात करें तो Bharat bill pay BP BBPS is an interoperable platform for bill payments and scope and coverage of BBPS extend to all categories of billers who raised recurring bills. Users of BBPS enjoy benefits like a standard, standardized bill payment experience, a centralized customer grievance redressal mechanism and a prescribed customer convenience fee. तो भारत बिल भुगतान प्रणाली बिल भुगतान के लिए एक इंटरऑपरेबल प्लेटफॉर्म है और बीबीपीएस एक दायरा ऑफ कवरेज उन सभी श्रेणियों के बिलर्स तक है जो आवर्ती बिल बढ़ाते हैं। बीबीपीएस के उपयोगकर्ता एक मानकीकृत बिल भुगतान अनुभव, एक केंद्रीकृत ग्राहक शिकायत निवारण तंत्र और एक निर्धारित ग्राहक सुविधा शुल्क जैसे लाभों का आनंद लेते हैं। चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन पे। हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन है, As per the RBI guidelines, bank may allow qualified jewelers to remit advance pay payments for how many days for the import of gold through IIBX in compliance to the extent foreign trade policy and regulation issued under IFSC Act. तो क्या पूछा गया है आरबीआई के दिशा निर्देशों के अनुसार बैंक योग्य ज्वेलर्स को आईएफएफसी अधिनियम के तहत जारी मौजूदा विदेश व्यापार नीति और विनियमों के अनुपालन में आईआईबीएक्स के माध्यम से सोने के आयात के लिए कितने दिनों के लिए अग्रिम भुगतान भेजने की अनुमति दे सकते हैं? क्वेश्चन में पूछा गया है तो कितने दिन, दिन पूछा गया है तो उसमें 11 डेज का सही आंसर हो जाएगा option B 11 days is the right answer. तो आरबीआई की जो गाइडलाइंस है उनके अनुसार जो बैंक योग्य ज्वेलर्स को आईआईएफसी अधिनियम के तहत जारी मौजूदा विदेश व्यापार नीति और विनियमों के अनुपालन में आईआईबीएक्स के माध्यम से सोने के आयात के लिए 11 दिन के अग्रिम भुगतान भेजने की अनुमति दे सकते हैं। इसी क्वेश्चन के रिगार्डिंग डिटेल एक्सप्लेनेशन आपको दी गई है, आप इसको देख सकते हैं, इंपॉर्टेंट है एग्जाम्स के पॉइंट ऑफ व्यू से। हम चलेंगे हमारे नेक्स्ट क्वेश्चन पे। हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन है RBI has urged all banks to give the option of which one of which one to the consumers at their ATMs। तो आरबीआई ने सभी बैंकों से उपभोक्ताओं को अपने एटीएम पर कौन सा विकल्प देने का आग्रह किया है? तो कौन सा विकल्प देने का आग्रह किया है? इसमें ऑप्शन में क्या सही आंसर है? आईसीसीडब्ल्यू। आईसीसीडब्ल्यू इसका सही आंसर हो जाएगा। और आईसीसीडब्ल्यू का फुल फॉर्म क्या है यहाँ पे? इसका फुल फॉर्म है interoperable cardless cash withdraw, यानी कि ICCW interoperable cardless cash withdraw. All banks have been urged by the RBI to offer consumers the option of interoperable cardless cash withdrawal at their ATMs. तो आरबीआई ने सभी ग्राहकों, सभी बैंकों से उपभोक्ताओं को अपने एटीएम पर इंटरऑपरेबल कार्डलेस कैश विड्रॉ का विकल्प देने का आग्रह किया है। शॉर्ट में इसको बोलेंगे आईसीसीडब्ल्यू। किसने किया है? आरबीआई ने सभी बैंकों से। इसी के रिगार्डिंग है इंपॉर्टेंट पॉइंट्स, ये आप देख सकते हैं। हम चलेंगे हमारे नेक्स्ट क्वेश्चन पे। हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन है How many member group has been constituted by RBI to examine customer service standards? यानी कि ग्राहक सेवा मानकों की जांच के लिए आरबीआई ने कितने सदस्यीय समूह का गठन किया है? राइट आंसर क्या हो जाएगा? Option C, 6 is the right answer of this question. तो RBI established a 6 member committee to assess and review customer services in regulated firms with the goal of safeguarding customer interest. The committee will also examine the adequacy of customer service standard and provide recommendation to improve customer service according to a statement from the banking regulator. The 6-member committee will also access, assess the effectiveness of customer service regulation and make recommendation for improvements. तो क्या बोला गया है इसमें कि आरबीआई ने ग्राहकों के हितों की रक्षा के लिए के लक्ष्य के लिए साथ अपने विनियमित फर्मों में ग्राहक सेवाओं का आकलन और समीक्षा करने के लिए छह सदस्यीय समिति की स्थापना की है। क्वेश्चन में पूछा गया था कितने मेंबर्स हैं, तो इसमें कितने हैं? सिक्स मेंबर्स हैं। क्वेश्चन क्या था आपका कि आरबीआई ने कितने मेंबर्स, ग्राहक सेवा मानकों की जांच के लिए आरबीआई ने कितने मेंबर्स ग्रुप का गठन किया है? तो सिक्स मेंबर्स ग्रुप का गठन किया है आरबीआई ने ग्राहक सेवा मानकों की जांच के लिए, यानी कि एग्जामिन कस्टमर सर्विस स्टैंडर्ड्स। इसी के रिगार्डिंग आपको अदर इंपॉर्टेंट पॉइंट्स हैं, आप इनको जरूर देखिए। हम चलेंगे हमारे नेक्स्ट क्वेश्चन पे। हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन है, Where was the Department of Post and India Post Payment Bank Arohan 4.0 organized? तो डाक विभाग और भारतीय डाक भुगतान बैंक आईपीपीबी आरोहण 4.0 कहाँ आयोजित किया गया है, ये क्वेश्चन में पूछा गया है। तो ये किया गया है शिमला में। सही आंसर क्या हो जाएगा? Option C Shimla. तो डाक विभाग और भारतीय डाक भुगतान बैंक आईपीपीबी आरोहण 4.0 शिमला में आयोजित किया गया है। Two days meeting of senior functionaries of the Postal Department and India Post Payment Bank Arohan 4.0 started in Shimla, Himachal Pradesh. The agenda of the meeting is to discuss and deliberate ways to further deepen the financial inclusion drive in the country and provide banking solution to every citizen of India. तो डाक विभाग और India post payment bank Arohan 4.0 के वरिष्ठ पदाधिकारियों की दो दिवसीय बैठक हिमाचल प्रदेश के शिमला में शुरू की गई है और बैंक का एजेंडा देश के वित्तीय समावेशन अभियान को और गहरा करने और भारत के प्रत्येक नागरिक को banking समाधान प्रदान करने के तरीकों पर चर्चा और विमर्श, विचार विमर्श करना है। तो इसका मेन ऑब्जेक्ट है, आप इसको भी देखिए। तो याद रखिएगा डाक विभाग ने आरोहण 4.0 कहाँ पे आयोजित किया है, वो किया है शिमला में। ये इंपॉर्टेंट पॉइंट्स है इस क्वेश्चन के रिगार्डिंग, हिंदी इंग्लिश दोनों में। हम चलते हैं हमारे नेक्स्ट क्वेश्चन पे। हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन है, Mahagram has tied up with which bank to digitize the nation's payment ecosystem and provide a wider scope transact for its customer in rural India? तो महाग्राम ने देश के भुगतान पारिस्थितिक तंत्र को डिजिटाइज करने और ग्रामीण भारत में अपने ग्राहकों के लिए लेन देन की व्यापक गुंजाइश प्रदान करने के लिए किस बैंक के साथ करार किया है, ये क्वेश्चन में पूछा गया है। तो वो किया है इंडसइंड बैंक के साथ। किसके साथ किया है? इंडसइंड बैंक इसका सही आंसर है। Rural NEO Bank Mahagram has tied up with the IndusInd Bank to digitize the nation payment ecosystems and provide a wider to transact for its customers in rural India.
तो ग्रामीण नियो बैंक महाग्राम ने देश के भुगतान पारिस्थितिक तंत्र को डिजिटाइज करने और ग्रामीण भारत में अपने ग्राहकों के लिए लेन देन की व्यापक गुंजाइश प्रदान करने के लिए इंडसइंड बैंक के साथ करार किया है। इसी के रिगार्डिंग इंपॉर्टेंट पॉइंट्स हैं हिंदी इंग्लिश दोनों में, आप इनको देख सकते हैं वीडियो को पॉज करके या फिर PDF डाउनलोड करके। हम बात कर लेते हैं इंडसइंड बैंक की। IndusInd bank founded in 1994, headquarter Mumbai Maharashtra, MD CEO Sumant Kathpalia, tagline है we make you feel richer. Important points जैसे मैंने आपको बताया किसी भी बैंक के रिगार्डिंग इनको आपने जरूर देखना है। हम चलते हैं हमारे नेक्स्ट क्वेश्चन पे। हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन है Which bank has announced the launch of real-time express credit on its internet banking platform, which allow eligible customers to get personal loan of up to rupees 35 lakh? तो क्या क्वेश्चन में पूछा गया है कि किस बैंक ने अपने इंटरनेट banking प्लेटफॉर्म पर real time express credit launch करने की घोषणा की, जो पात्र ग्राहकों को 35 लाख रुपए तक का व्यक्तिगत ऋण प्राप्त करने की अनुमति देता है। तो राइट आंसर इसका हो जाएगा State Bank of India. SBI is the right answer of this question. तो एसबीआई ने अपने इंटरनेट banking प्लेटफॉर्म पर real time express credit launch करने की घोषणा की, जो पात्र ग्राहकों को 35 लाख रुपए तक का पर्सनल लोन, व्यक्तिगत ऋण प्राप्त करने की अनुमति देता है। SBI has announced the introduction of real time express credit on its YONO platform, allowing eligible customers to get personal loan of up to rupees 35 lakh. The bank said its flagship personal loan product for salaried customer, Express Credit, now a digital avatar and customers can now avail of it through YONO. क्या बोला गया है यहाँ पे कि एसबीआई ने अपने योनो प्लेटफॉर्म पर रियल टाइम एक्सप्रेस क्रेडिट शुरू करने की घोषणा की है। किस पे की है? योनो पे की है। क्वेश्चन मैंने आपको बोला है डिफरेंट तरीके से आ सकता है, इसीलिए मैं बोलती हूँ कि कंटेंट को जरूर पढ़ना है। किस प्लेटफॉर्म पे किया है? तो योनो प्लेटफॉर्म पे किया है, ये देखना है। और जिससे अपने जो कस्टमर्स है उनको 35 लाख रुपए तक का पर्सनल लोन मिल सके। और बैंक ने कहा है कि वेतन भोगी यानी कि सैलरीड ग्राहकों के लिए उसके प्रमुख पर्सनल लोन जो प्रोडक्ट है एक्सप्रेस क्रेडिट का अब एक डिजिटल अवतार है और कस्टमर्स अब योनो के माध्यम से इसका लाभ उठा सकते हैं। तो याद रखिएगा एसबीआई ने अपने इंटरनेट banking प्लेटफॉर्म पर real time express credit launch करने की घोषणा की है और ये किस प्लेटफॉर्म पे की है? योनो प्लेटफॉर्म पे की है।
इंपॉर्टेंट क्वेश्चन एग्जाम्स के पॉइंट ऑफ व्यू से। इसी के रिगार्डिंग अदर पॉइंट्स आप देख सकते हैं। हम बात करें एसबीआई की, फाउंडेड इन 1 जुलाई 1955, हेडक्वार्टर मुंबई, चेयरमैन है इसके दिनेश कुमार खारा। किसकी बात हो रही है यहाँ पे? स्टेट बैंक ऑफ इंडिया की। नेक्स्ट क्वेश्चन पे हम चलेंगे। हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन है, Which bank has partnered with Retailo to launch a new range of co-branded credit cards primarily targeted at chemists and pharmacists in the merchant segment? तो मर्चेंट सेगमेंट में मुख्य रूप से केमिस्ट और फार्मेसियों पर लक्षित है ब्रांडेड क्रेडिट कार्ड की एक नई श्रृंखला शुरू करने के लिए किस बैंक ने रिटेलियो के साथ भागीदारी की है, पार्टनरशिप की है, ये क्वेश्चन में पूछा गया है। तो वो की है एचडीएफसी बैंक ने। किस बैंक ने की है? HDFC Bank is the right answer of this question. तो HDFC Bank, India's largest private sector bank, announced the launch of a new range co-branded credit cards with Retailo aimed largely at chemists and pharmacies in the merchant market. तो भारत की सबसे बड़े प्राइवेट सेक्टर बैंक एचडीएफसी बैंक ने रिटेलियो के साथ सह ब्रांडेड क्रेडिट कार्ड की नई श्रृंखला, नई सीरीज शुरू करने की घोषणा की है। तो याद रखिएगा एचडीएफसी बैंक ने रिटेलियो के साथ शुरू की है अपनी को ब्रांडेड क्रेडिट कार्ड जो स्कीम है वो शुरू करने की घोषणा की है, सीरीज जो है वो शुरू करने की घोषणा की है। इसका जो उद्देश्य है, मेन ऑब्जेक्ट है, वो है बड़े पैमाने पर व्यापारियों, व्यापारी बाजार में केमिस्ट और फार्मेसियों के लिए। मेन जिसके ऑब्जेक्ट है, एम्ड क्या है, जो इसका मेन एम है वो है largely at chemist and pharmacies in the merchant market. इसी के रिगार्डिंग मैंने आपको इंपॉर्टेंट पॉइंट्स दिए हैं, आप इनको जरूर देखिए, दोनों ही लैंग्वेज में है। हम चलेंगे हमारे नेक्स्ट क्वेश्चन पे। हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन है, According to the RBI, the public sector banks have reported over a 51% dip in the amount involved in frauds to rupees dash during the financial year ended March 2022. तो आरबीआई के अनुसार सार्वजनिक क्षेत्र के बैंकों ने मार्च 2022 को समाप्त वित्तीय वर्ष के दौरान धोखाधड़ी में शामिल राशि में 51% से अधिक की गिरावट के साथ डैश की सूचना दी है। तो इसका राइट आंसर क्या हो जाएगा? इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन ए, चालीस हजार दो सौ पिचानवे करोड़ रुपए, यानी कि 40,295 crore is the right answer of this question. RBI has said that public sector banks reported over a 51% fall in the amount involved in frauds rupees 40,295.25 crore during the financial year 2022. तो आरबीआई ने कहा कि पब्लिक सेक्टर बैंकों ने वित्तीय वर्ष 2022 के दौरान धोखाधड़ी में शामिल राशि में 51% की गिरावट के साथ 40,295.25, दो सौ पचानवे पॉइंट टू फाइव करोड़ रुपए की गिरावट दर्ज की है। अमाउंट कितना है इसका? चालीस हजार दो सौ पचानवे पॉइंट टू फाइव करोड़ रुपए। इंपॉर्टेंट क्वेश्चन एग्जाम्स के पॉइंट ऑफ व्यू से इसके अदर पॉइंट्स मैंने आपको दिए हैं कि as, as many as 12 PSBs has reported fraud worth rupees 81,921.5 crore in the preceding fiscal 2021, the central said in response to an application under the Right to Information RTI Act. तो केंद्रीय बैंक ने सूचना के अधिकार अधिनियम के तहत एक आवेदन के जवाब में कहा कि पिछले वित्त वर्ष 2020-21 में 12 पीएसबीज ने 81,921.54 करोड़ रुपए की धोखाधड़ी की सूचना दी थी। बहुत ही बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट ये कंटेंट है, आपको मैं बार-बार बोलती हूँ कंटेंट जरूर पढ़ना है, क्वेश्चन जरूर पुट अप होंगे कंटेंट से, और हुए भी हैं जो पिछले एग्जाम्स हुए हैं आपके बैंक के, इसलिए अपने कंटेंट को दोनों ही लैंग्वेज को जो सुटेबल है जरूर पढ़ना है। बात कर लेते हैं आरबीआई की। तो RBI founded in first of April 1935, headquarter Mumbai Maharashtra, governor Shaktikanta Das और डेप्यूटी गवर्नर भी आपको मैंने दिए हैं कौन-कौन है, Mahesh Kumar Jain, M D Patra, M Rajeshwar Rao, T Ravishankar. ये पॉइंट्स बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट होते हैं किसी भी बैंक के रिगार्डिंग। हम चलेंगे हमारे नेक्स्ट क्वेश्चन पे। हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन है Which bank has tied up with Amazon Pay and Amazon Web Services AWS to deliver Universal Payment Interface UPI payments, which will include P2P and P2 merchant transactions? तो यूपीआई भुगतान देने के लिए किस बैंक ने अमेजन पे और अमेजन वेब सर्विसेज के साथ करार किया है जिसमें पीयर टू पीयर और पीयर टू मर्चेंट लेन देन शामिल होंगे? तो किसमें सही आंसर हो जाएगा इसका, किस बैंक ने किया है? तो वो किया है आरबीएल बैंक ने। राइट आंसर है आरबीएल बैंक। तो RBL bank tied up with Amazon Pay to offer UPI payment services. तो यूपीआई भुगतान सेवाओं की पेशकश के लिए आरबीएल बैंक ने अमेजन पे के साथ करार किया है। इंपॉर्टेंट पॉइंट से आप इनको देख सकते हैं। अमेजन की बात करें तो फाउंडर है जेफ बेजोस, सीईओ है एडी जैसी। हम चलेंगे हमारे नेक्स्ट क्वेश्चन पे। हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन है Dash has announced a joint venture general insurance company named as Paytm General Insurance Limited. क्या क्वेश्चन में पूछा गया है कि डैश ने पेटीएम जनरल इंश्योरेंस लिमिटेड नामक एक संयुक्त उद्यम जैविक सामान्य बीमा कंपनी की घोषणा की है। तो राइट आंसर इसका क्या हो जाएगा? पेटीएम इसका सही आंसर है। Option A Paytm is the right answer of this question. तो Paytm has announced a joint venture General insurance company named as Paytm General Insurance Limited PGIL. Paytm has announced plans to infuse rupees 950 crore in PGIL in tranches over a period of 10 years and to hold an upfront equity stake of 71% in JV. Question में आपसे पूछा गया था कि पेटीएम जनरल इंश्योरेंस लिमिटेड नामक एक संयुक्त उद्यम जेवी सामान्य बीमा कंपनी की घोषणा की है, किसने? तो पेटीएम ने। हम चलेंगे हमारे नेक्स्ट क्वेश्चन पे। हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन है Moody Investor Service slash Indian economy growth projection to dash for 2022 from 9.1% earlier. तो मूडीज इन्वेस्टर सर्विस ने 2022 के लिए भारत के आर्थिक विकास के अनुमान को 9.1% से घटाकर कितना कर दिया है? तो वो कर दिया है 8.8%। मैंने आपको हर वीडियो में बोलती हूँ कि जीडीपी प्रिडिक्शन जो ऑर्गेनाइजेशन है उनके टाइम टाइम पे चेंज होते रहते हैं। जब भी आप एग्जाम देने जाएं करंट वीडियोस देख के जरूर जाएं, क्योंकि जो भी चेंजेस हुए होंगे वो मैंने आपको करंट वीडियो में कवर किए होंगे। तो इसलिए अब ये जो भी आपके रिसेंटली एग्जाम है उसके लिए आपके लिए इंपॉर्टेंट है। अगर एग्जाम कुछ टाइम बाद है तो चेंजेस आ सकते हैं। बात करें मूडीज इन्वेस्टर की, तो Moody's Investor Services slashed India's economic growth projection to 8.8% for 2022 to from 9.1% earlier, citing high inflation it In its update to Global Macro Outlook 22-23, Moody's said high-frequency data suggests that the growth momentum from December quarter 21 carried through into the, the first 4 months this year. तो मूडीज इन्वेस्टर सर्विस ने उच्च मुद्रास्फीति का हवाला देते हुए 2022 के लिए भारत की आर्थिक विकास के अनुमान को 9.1% से घटाकर 8.8% कर दिया है। ग्लोबल मैक्रो आउटलुक 2022-23 के अपने अपडेट में मूडीज ने कहा कि उच्च आवृत्ति वाले आंकड़े बताते हैं कि दिसंबर तिमाही 2021 से विकास की गति इस साल पहले 4 महीनों में जारी रही है। चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन पे। हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन है which company will acquire wealth management platform Wealthdesk and OpenQ for about 75 million dollar in total. तो कौन सी कंपनी कुल 75 मिलियन डॉलर में वेल्थ डेस्क और ओपन क्यू जैसे वेल्थ मैनेजमेंट प्लेटफॉर्म का अधिग्रहण करेगी? वो करेगी फोन पे। राइट आंसर इसका क्या हो जाएगा? PhonePe is the right answer of this question. तो PhonePe will acquire wealth management platform Wealth Desk and OpenQ. Important है ये पॉइंट आपके एग्जाम्स के पॉइंट ऑफ व्यू से, इसको जरूर देखना है। Flipkart PhonePe and Indian payment business backed with Walmart is acquiring two wealth management firm for 75 million dollar in total. तो ये जो पॉइंट्स मैंने आपको दिए हैं ये इंपॉर्टेंट है इस क्वेश्चन के रिगार्डिंग। हम चलेंगे हमारे नेक्स्ट क्वेश्चन पे। हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन है RBI board has approved a dividend payment of rupees dash to the center for the fiscal year 21-22। तो भारतीय रिजर्व बैंक ने के बोर्ड ने वित्तीय वर्ष 2021-22 के लिए केंद्र को डैश रुपए के लाभांश भुगतान को मंजूरी दी है। राइट आंसर क्या हो जाएगा? Rupees 30,307। Option A is the right answer of this question. RBI approved rupees 30,307 crores dividend payment to Center for Financial Year 22। तो आरबीआई ने फाइनेंशियल ईयर 2022 के लिए केंद्र को 30,307 करोड़ रुपए के लाभांश भुगतान को मंजूरी दी है। RBI board has approved dividend payment of rupees 30,307 crore to the centre for the fiscal year 21-22। तो आरबीआई के बोर्ड ने केंद्र को 30,307 करोड़ रुपए के लाभांश भुगतान को वित्तीय वर्ष 2021-22 के लिए मंजूरी दी है। इंपॉर्टेंट पॉइंट्स आप देख सकते हैं। हम चलेंगे हमारे नेक्स्ट क्वेश्चन पे। हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन है, The central government announced that India has recorded the highest ever annual FDI inflow dash during financial year 22. तो केंद्र सरकार ने घोषणा की कि भारत ने फाइनेंशियल ईयर 2022 के दौरान डैश का अब तक का सबसे अधिक वार्षिक एफडीआई प्रवाह दर्ज किया है। तो कितना किया है? 83.57 billion dollar. The central government announced that India has recorded the highest ever annual FDI inflow of $83.57 billion, billion dollar during financial year 22. In twenty-one, twenty-one, 2021, the inflow stood, stood at $81.97 billion dollar. तो केंद्र सरकार ने घोषणा की कि भारत ने फाइनेंशियल ईयर 2022 के दौरान 83.57 बिलियन डॉलर का अब तक का सबसे अधिक वार्षिक एफडीआई प्रवाह दर्ज किया है। हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन है, United Nation Department of Economic and Social Affair UNDESA in its World Economic Situation and Prospect WESP Mid-Year Update 22 has estimated India's GDP growth at 22-23 at dash. तो संयुक्त राष्ट्र आर्थिक विकास, आर्थिक और सामाजिक मामलों के विभाग यूएनडीईएसए ने अपनी विश्व आर्थिक स्थिति और संभावनाएं मिड ईयर अपडेट 2022 में 2022-23 में डैश पर भारत की जीडीपी वृद्धि का अनुमान लगाया है। कितना लगाया है? 6.4% लगाया है। राइट आंसर क्या हो जाएगा? 6.4%। तो UN projected India's GDP growth at 6.4% in 2021 and 23. United Nations Department of Economic and Social Affairs in its World Economic Situation and Prospects Mid-Year Update 2022 has declined India's GDP gross domestic product growth projections from 6.7% to 6.4% for 22-23. For 2023-24, Percent GDP growth forecasted for India as against 6.1% in 21. India economy grew at 8.8%. The growth outlook for South Asia is also downgraded by 0.4% points to 5.5% in 2022. तो फ्रेंड आज के इस वीडियो को हम यहीं पर समाप्त करते हैं। हमने अपना मई मंथ का कंप्लीट किया है banking एंड financial awareness, और मैंने आपको ये वीडियो तीन पार्ट में दिया है, पार्ट 1, पार्ट 2 एंड पार्ट 3। आज हमारा लास्ट पार्ट हमने कवर किया है पार्ट 3, और इस कंप्लीट मंथ के हमारे PDF को यानी कि पार्ट 1, पार्ट 2 एंड पार्ट 3 को आप लोग नीचे दिए गए लिंक से डाउनलोड कर सकते हैं, जिसमें आपको कंटेंट भी मिलेगा, हिंदी इंग्लिश जैसा भी आपको वीडियो में दिखता है सेम एज इट आपको कंटेंट के साथ PDF मिल जाएगा, आप लोग उसको डाउनलोड कर सकते हैं। और अगर आपको वीडियो अच्छी लगती है तो आप लोग प्लीज वीडियो को शेयर करिए और चैनल का नाम अदर स्टूडेंट्स को जरूर बताइए। आप लोग हमसे डिफरेंट सोशल मीडिया प्लेटफॉर्म पर भी जुड़ सकते हैं, Instagram, Facebook, Telegram, Twitter, Gmail, WhatsApp का लिंक आपको नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा। और आप लोग प्लीज चैनल का नाम अदर स्टूडेंट को जरूर बताइए। आप लोग बिल्कुल भी वीडियो शेयर नहीं कर रहे, चैनल सब्सक्राइब नहीं कर रहे, सब्सक्राइब जरूर करिए, जिससे आपको अदर इंपॉर्टेंट वीडियोस के नोटिफिकेशन सबसे पहले मिल सके। तो आज के लिए बस इतना ही, जल्दी मिलते हैं हमारे नेक्स्ट वीडियो में। Thank you, thanks for watching.